नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel jagat jankari में। सो आज के वीडियो में बात करने वाले हैं हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से CET 2022 के ऊपर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के सामने आई है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि क्या हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने आपके मोबाइल पर भेजा है ये ज़रूरी मैसेज। तो एक ज़रूरी मैसेज जो है वो हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन सभी कैंडिडेट्स के मोबाइल पे सेंड कर रही है। अगर नहीं भेजा है तो पूरा वीडियो के देखिए कि कौन सा लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन, कौन सा ऐसा मैसेज है जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन आपके मोबाइल पे सेंड कर रही है। तो पूरी इन्फॉर्मेशन आपका शेयर करने वाला हूं, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को जो है लास्ट तक देखते रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को जरूर से जरूर आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। उसके साथ साथ आप इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। और आप में टेलीग्राम पे भी जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बिना किसी देरी करते हुए पूरी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हैं कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से सभी कैंडिडेट जो कि CET 2022 से जुड़े हुए हैं, कौन सा ऐसा मैसेज है जो बार-बार जो है उनको भेजा जा रहा है। तो देखिए, मैंने यहाँ पे ओपन किया है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट को। देखिए, ऑफिशियल कोई वेबसाइट पे मैसेज नहीं आया है, लेकिन न्यूज़पेपर की कटिंग में एक न्यूज़ लिखा हुआ है, उसमें पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, एक न्यूज़पेपर में लिखा हुआ है कि 9 नवंबर को admit card आएंगे, उसके साथ साथ 31 अक्टूबर से मोबाइल पर जिले के एस, एस एम एस कर किया जा रहा है। मतलब क्या पूरा मामला है उसके बाद आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मैं शेयर करता हूँ। मुख्यमंत्री मनोहर लाल के प्रधान सचिव जो हैं वी उमाशंकर ने दैनिक सवेरा से पूछने पर बताया कि CET के लिए उम्मीदवारों को 31 अक्टूबर से मोबाइल पर एसएमएस भेजा जा रहा है कि उनकी परीक्षा किस ज़िले में होगी। तो आप लोगों का एग्ज़ाम किस ज़िले में किया जाएगा उसके रिगार्डिंग आप लोगों को मैसेज भेजा जा रहा है, मतलब सी HSSC के द्वारा मैसेज भेजा जा रहा है। उसके साथ उन्होंने कहा कि आगामी 2 नवंबर तक उन्हें परीक्षा केंद्र की जानकारी भी दे दी जाएगी। तो कल से जो है वो स्टार्ट हो चुका है। आप लोगों को 2 तारीख, मतलब कल तक, मतलब कल से स्टार्ट हुआ, 31 से स्टार्ट हुआ और 2 तारीख तक सभी लोगों को मैसेज जो है वो भेजा जा, जाएगा। सभी लोगों के पास एसएमएस भेजा जाएगा। जिनके पास अभी नहीं पहुंचा है वो कुछ देर वेट कर लीजिए, आप लोगों को हो सकता है शाम या कल सुबह तक मैसेज मिल जाए। उसके साथ साथ आप लोगों के admit card भी कल से जारी कर दिए जाएंगे। तो उन्होंने कहा कि admit card 2 नवंबर से डाउनलोड होना शुरू हो जाएंगे। दैनिक सवेरा ने पूछा कि परिवहन विभाग का वह पोर्टल कब शुरू होगा। तो देखिए, एक पता है कि जैसे बस सेवा के लिए आप लोगों का एक पोर्टल शुरू होने वाला है, उसमें आप लोगों को रजिस्टर रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, तभी आप लोगों को वहाँ पर बैठने का मौका मिलेगा। उस पर उन्होंने कहा कि जिस पर उम्मीदवारों ने पंजीकरण करना है, तो we we Shankar ने कहा कि पोर्टल 2 नवंबर से शुरू हो जाएंगे। दैनिक सवेरा ने पूछा कि इससे तो पोर्टल हैंग हो सकता है क्योंकि 11 लाख बच्चे एक साथ जो है वो पोर्टल को ओपन करके रजिस्ट्रेशन करेंगे तो हैंग हो जाएगा। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने ऐसा कहा कि मगर पोर्टल पर पंजीकरण हुए बगैर भी उम्मीदवार सफ़र कर सकते हैं। तो देखिए, इनका ये कहने का मतलब है कि पोर्टल ओपन होगा, आप लोग ग्यारह हज़ार लोग जितने ग्यारह लाख जो जितने भी कैंडिडेट्स हैं आप लोग ट्राई करिए। अगर आपका रजिस्ट्रेशन होता है तो ठीक है और नहीं होता है तो भी आप लोग उस बस सेवा में सफ़र कर सकते हैं। अपने admit card को और अपने आधार कार्ड को दिखा के आप उसमें सफ़र जो है वो कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं आने वाली है। तो सभी लोगों को एसएमएस के थ्रू इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी कि आप लोग एग्ज़ाम जो है वो किस ज़िले में किए जाएंगे और दो मतलब कल तारीख कल से आप लोग के admit card भी जारी कर दिया जाएगा। तो admit card के रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी उसमें आपको पूरा इंपॉर्टेंट न्यूज़ सब कुछ शेयर करेंगे। उसके लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो अभी के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। Thank you watching this video, please like subscribe our channel.